नागिन सेविन को लेकर आखिर क्या आया है प्रेंका चार चौदरी का बयान और यहीं नहीं बलकि नागिन सेविन को लेकर उन्होंने क्या चीज कही है एक हसाफ से हाँ भी है एक हसाफ से ना भी है लेकिन ये जो बीच वाला स्टेटमेंट इन्होंने दिया है ना भाई ये बहुत जादा लोगों को गॉसिप में डाल रहा है किसा आप से ट्वेस्ट इंटर्न बना रहा है और लोगों को कंफ्यूज भी कर रहा है कि यार प्रियंका आखिर कहना कैशा रही थी क्या उनका जवाब हाँ है क्या उनका जवाब ना है क्या वो सच में जो नागिन सेवन है वो करने वाली है या फिर नहीं करने वाली है या सिर्फ बाते गुमा रही है आई आपको देते हैं इस बारे में पूरी कबर और पूरी अपडेट की क्या दिया है उन्होंने बयान और क्या क्या बाते नागिन सेवन को लेकर प्रियंका ने कही है तो नमस्कार आप देख र दरवाते रहते हैं और जिस तरीके से प्रियंका इस समय है एक चीज तो बहुत साफ है कि आप लोगों को जो मतलब सपोर्ट है ना उनको बहुत मिल रहा है अभी इसका सबसे प्राइम एक्जामपल अगर मैं आपको दूँ तो प्रियंका जो है दो अवार्ड के लिए नॉमि सामने आ रहा है और दूसरा जो है वो सामने आ रहा है इस वज़े से कि प्रियंका जो है वो उनका जोड़ी अंकित के साथ सबसे बेस्ट था तो इस पर बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी बाते भी बोली कि आर प्रियंका को बेस्ट जोड़ी अवार्ड कैसे और फीमेल कर रही है तो उसमें कोई दो राय होई नहीं सकती न और आपको बता दू कि प्रियंका को लेकर बस बहुत जादा इसके भी बना वादा है कि उनका नाम मूवी डंकी जो राजकुमार एलानी की है उसके साथ में भी जोड़ा जा रहा है और लोग यहीं नहीं रुके उसके बा वो अगर खक्त्रों के खेलाड़ी रहे है तो सुरूर करना चाहेंगी लेकिन अभी अभी हाली में उन्होंने नागीन सेवन को लेकर जो बात करेंगा नहीं कर प्रियंका कंगे कि अभी तक अभी तक ऐसा कोई खबर सामने नहीं आया है, अभी तक इत्ता मैम की तरफ से ऐसा कोई मेसेज भी नहीं आया है, कि ये ऐसा को छोड़ा है, और मैं आप लोगों को कोई जूटा दिलासा नहीं देना चाहती हूं, और इस बारे में कोई जूटी खबर नहीं देना चाहती हूं लेकिन हाँ मैं ये भी बोलूँगी कि मैं नागीन 7 शायद हो सकता है अगर आपको लोग मेनिफेस्ट कर दो तो हो सकता है तो इस पर आपकी क्या राहा है हमें जरूर बताएगा हमारे कमेंट सेक्शन में लिख कर और इसी तरह के और भी बहुत सारी अपडेट जानने के लिए बनरी हमारे साथ याने की फीफा फ्रूस के साथ धन्यवाद